नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak creative garden tips YouTube channel की इस पहली वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों आपको नाम से पता चल गया होगा, ये एक गार्डनिंग से रिलेटेड चैनल है। इसमें आपको गार्डनिंग से रिलेटेड सारी जानकारियाँ अब मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और आप लोगों के जो भी क्वेश्चन होंगे उन सबका आंसर आपको मैं दूंगा। मुझे करीबन दो सौ से तीन सौ पोट की ज़रूरत थी, तो मैं वो मार्केट में ख़रीदने के लिए गया, लेकिन मेरे को काफ़ी ज़्यादा साठ से सत्तर रुपये का एक पोट दस इंची का मिलता है और उसकी क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं होती। तो मुझे करीबन तीन सौ पोट की ज़रूरत थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं यही पोट अपने घर पर बनाऊँ और बहुत ही लो कॉस्ट में अच्छी क्वालिटी के मेरे को मिल जाएंगे। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने कितने शानदार पोट बनाए हैं। ये इनमें से छः पोट मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं, उन पे कुछ पे कलर किया हुआ है, कुछ पे कलर नहीं किया हुआ है। तो मैं यही एक्सपीरियंस अब आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आप भी शानदार पोट अपने घर पर बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं कि हमें पोट बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों सबसे पहले जो हमें ज़रूरत होती है वो एक ऐसी, जो भी आप डाई पसंद करते हो, जिस भी डिज़ाइन की आप डाई पसंद करते हो वो आपको डाई लेनी है। प्लास्टिक की आपको मार्केट में डेढ़ सौ रुपये की मिल जाएगी। और दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, उस डाई में हमें एक होल करना है ताकि जब हम पॉट बनाए तो उसमें भी हमें वाटर ड्रेनेज के लिए एक होल की ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी जो चीज़ है दोस्तों वो आपको एक छोटी खुरपी की ज़रूरत है जो आपको मार्केट में बीस से तीस रुपए की आराम से मिल जाएगी। अगली जो चीज़ है दोस्तों, हमें दो स्प्रे बोतल चाहिए होंगी। एक स्प्रे बोतल में आपका सरसों का तेल भरा हुआ होना चाहिए और एक स्प्रे बोतल में पानी। ये स्प्रे बोतल आपको बीस बीस रुपये की आप मार्केट से प्लास्टिक शॉप से मिल जाएंगी। अगली जो चीज़ है दोस्तों वो आपको एक स्पंज, वो भी आपको आराम से मिल जाएगा। आपको एक राउंड शेप की बोतल चाहिए, ये प्लास्टिक की भी हो सकती है और मेटल की भी। बस ध्यान ये रहे कि इसका सरफेस जो है पूरी तरह से स्मूथ होना चाहिए। और दोस्तों जो अगली सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो आपके पास ग्लव्स होने चाहिए, रबर ग्लव्स, क्योंकि सीमेंट के अंदर बहुत सारे केमिकल होते हैं जो आपके हाथों को ख़राब कर देते हैं और ये टेन साइज़ के होने चाहिए। ये आपको पचास रुपये की अच्छी क्वालिटी के ग्लव्स शॉप पे मिल जाएंगे। और जो अगली चीज़ है दोस्तों वो हमें एक खाली कंटेनर चाहिए जिसमें हम अपना मिक्सचर तैयार करेंगे। और आपको डस्ट और सीमेंट, एक कंटेनर में सीमेंट और एक में सूखी सीमेंट आपको और आपका पानी होना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हमें जो शुरुआत करनी है पोट बनाने के लिए, वो सबसे पहले हमें अपने ग्लव्स जो हैं, रबर ग्लव्स, वो पहन लेने हैं ताकि हमारे <clears throat> जो है हाथ सेफ रहे। और भाई मिक्सचर तैयार करना है। तो दोस्तों हमें कंटेनर में जब भी मिक्सचर तैयार किए दस इंच तक के पोट के लिए हमें एक पार्ट सीमेंट का लेना है और जो है पांच पार्ट आपको डस्ट के लेने हैं। तो ये जो मिक्सचर होता है ये दस बारह इंची पोट के लिए बनाने के लिए बहुत ही बेहतरीन मिक्सचर होता है। तो आप देख सकते हो मैंने यही जो है पांच पार्ट इसमें पहले से ही मिला के जो है रख लिया था। अब मैं इस मिक्सचर को इसमें डाल देता हूँ। ये एक पाँच पार्ट में मिक्सचर तैयार है और अब मैं इसको मिला लेता हूँ। दोस्तों देख सकते हो अब हमने अपना जो ये है मिक्सचर जो है ये तैयार कर लिया है। अब हमें इसमें पानी डालना है। तो दोस्तों देख सकते हो आप, ये मैंने मिक्सचर बना लिया है। ये ज़्यादा ना तो गीला है ना सूखा है, आप देख सकते हो इसका लड्डू आराम से आसानी से बन रहा है। तो ये मिक्सचर हमें ना तो इसमें मिक्सचर को ज़्यादा गीला करना है ना ही ज़्यादा सूखा रखना है। हम जो है एक सीमेंट का अपना घोल बनाना है, जो हमारे जो पोट होता है उसकी फिनिशिंग के लिए जो सबसे पहली परत होती है उसके लिए हम एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हो इसमें मैंने अब सूखी सीमेंट ले ली है और अब इसमें मैं पानी डाल देता हूँ। ये हमारा जो पोट की पहली परत होती है जो फिनिशिंग वाली है वो इससे बनकर तैयार होगी। तो हमें एक गाढ़ा पेस्ट बनाना है, इसमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है। जितना गाढ़ा पेस्ट होगा हमारी फिनिशिंग जो पोट की है वो उतनी ही खूबसूरत और अच्छी बनेगी। तो दोस्तों देख सकते हो हमारा मिक्सचर तैयार है और हमारा जो पेस्ट है सीमेंट का पहली परत का पोट की वो भी तैयार है। अब हमें दोस्तों करना क्या है, ये जो हमारा पास जो पोट है, ये जो स्प्रे बोतल है, इससे स्प्रे चारों बार पाँच बार पाँच से छः बार आपको इसमें स्प्रे करना है। और स्प्रे करने के बाद ये जो स्पंज है इससे पूरे पोट में ये जो आपने तेल स्प्रे किया है सरसों का इसके अंदर, उसको पूरे पोट में समान रूप से लगाना है। इसका आप सरसों का तेल लगाने का फ़ायदा आपको ये होगा कि जब आप पोट को डाई से बाहर निकालेंगे आसानी से बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों हमने अपनी जो है डाई के अंदर सरसों का तेल लगा लिया है। अब हमने जो ये जो पेस्ट तैयार किया है, सिर्फ खाली सीमेंट का जो पेस्ट है, इस पेस्ट को हमें इसको इस डाई के अंदर डाई के अंदर डाल देना है। और इस डाई के चारों तरफ हमें इस पेस्ट को ऐसे घुमाते हुए, आप देख सकते हो ऐसे घुमाते हुए इसको लगाना है। ये पूरे का पूरा पेस्ट आपकी पूरी डाई में फैलना चाहिए। अगर कहीं से भी आपका ये जो है रह जाता है तो वहीं से आपके जो है पोट के अंदर दाग हो जाएगा और उसकी जो फिनिशिंग है वो बहुत ही जो है अच्छी फिनिशिंग नहीं बन पाएगी। तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी हमने ये पेस्ट तैयार किया है ये पूरे पोट में चारों तरफ लगा होना चाहिए। और दोस्तों इसमें जैसे ही आप नीचे रखोगे सारा पोट नीचे की तरफ जो जो पेस्ट नीचे की तरफ जाएगा, तो हमें इसमें तुरंत सूखी सीमेंट डाल देनी है। इससे क्या होगा, जो भी आपका जो पेस्ट चिपका हुआ है सूखी सीमेंट डालने से वो वहीं पे चिपका रह जाएगा, नीचे की तरफ वो बह बहकर नहीं जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस पोट के अंदर पूरी तरह से जो हमने पेस्ट लगाया था और उसके ऊपर सूखी सीमेंट डाली थी वो चारों तरफ चिपक गया, यानी जो हमारा पोट बनेगा उसकी फिनिशिंग बहुत ही खूबसूरत होगी। अब हमें क्या करना है दोस्तों, जो इस पर जो है इस डाई को ऐसे लिटा लेना है और जो भी हमने मिक्सचर तैयार किया हुआ है उसको ऐसे हाथों से भुरभुराते हुए, जैसे हम <clears throat> जानवरों को दाना डालते हैं, बिल्कुल दाना दाना ही इस पोट के अंदर जाना चाहिए। तो दोस्तों जैसे अब हमारे पास जो भी बोतल है गोल सरफेस की, स्मूथ सरफेस वाली, उसको अब हमें थोड़ा सा पानी में डुबो के और इसको ऐसे प्रेस करना है गोल बोतल से, ताकि जो हमारी डाई के जो भी जो बाहर की फिनिशिंग है वो अच्छे से बने। स्टार्टिंग में हमें इसको हल्के हल्के आते हैं जो थोड़े से दबाव के साथ इसको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद दोस्तों जो हमारा जो मिक्सचर है वो पोट के जो है उसके चारों तरफ लग जाएगा। फिर हमें उसको धीरे धीरे ऐसे उसको पानी में डुबोते हुए थोड़ी सी बोतल को और फिर ऐसे हमें उसको को रगड़ना पड़ेगा।
देख सकते हैं दोस्तों हमारे ये मिक्सचर चिपक गया। अब हमें करना क्या है, इसको ऐसे उठा के अब हमें इसको दूसरी तरफ घुमाना है, क्योंकि हमारा जो इस तरीके जिस जो हमने लगाया था वो अब चिपक गया है। थोड़ा बहुत गिरे भी तो कोई दिक्कत नहीं है, वो बाद में भी हो जाएगा। अब हमें दूसरी तरफ घुमा के बिल्कुल पहले की तरह इसमें ऐसे ही जो भी हमने मिक्सचर तैयार किया है वो ऐसे ही डाल लेना है इस पर। और फिर जो हमारे पास बोतल है उसको पानी में डुबो के हल्का सा जो भी मिक्सचर हमने डाला उसको बस प्रेस करना है पहले, बाद में उसको हमें थोड़ा सा रगड़ना है। अब हमें जो तीसरा नीचे की तरफ का है उस मिक्सचर को थोड़ा बहुत गिरेगा भी तो कोई दिक्कत नहीं हो, बाद में भी हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों आप देख सकते हो कि इस पोट के अंदर चारों तरफ हमने हम एक इंच का मिक्सचर तैयार कर लिया। अब जो साइड में जगह है उसको दोस्तों एक हाथ से हमें ऐसे जैसे एक अंगूठे से प्रेस करके हमें एक इंच मोटी ऊपर इसके किनारे बनाने हैं। चारों तरफ हमें बिल्कुल सेम ऐसे ही करना है। देखिए दोस्तों हमने चारों तरफ जो है एक इंच मोटाई का हमने बना दिया। अब जो एक्स्ट्रा जो ऊपर बच जाता है, जो भी मिक्सचर आपका है, उसको आप किनारों से अपनी जो भी आपके पास छोटी खुरपी है उसकी मदद से आप हटा दीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें हमने जो नीचे था एक इंच की मोटाई की हमने मिक्सचर डाल दिया है और उसको भी हल्के हाथों से थोड़ा सा जो आपकी बोतल है उसके निचले सिरे से आप हल्के हल्के उससे प्रेस कर दीजिए। तो आप दोस्तों देखे देख सकते हैं अब हमने चारों तरफ एक इंच की मोटाई की जो है पोट की जो मोटाई वो पूरी एक इंच हो गई। अब हमें दोस्तों जो है बोतल को पानी में भिगो के और इसको ऐसे चारों तरफ इसको इसके जो किनारे हैं उनको स्मूथ बनाना। ये जो स्प्रे बोतल हमारे पास जिसमें पानी भरा हुआ है उसकी हल्की हल्की स्प्रे मारेंगे पूरे इसके जो ऊपर किनारे हैं उसके ऊपर, ताकि उनको थोड़ा सा खुरपे की मदद से हम स्मूथ बना लें। ये थोड़ा सा धीमा प्रोसेस है, इसको आपको बड़ी शांति के साथ थोड़े सब्र के साथ करना पड़ेगा, क्योंकि एक पोट को बनाने में आपको 20 से 25 मिनट तो लग ही जाने हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने पूरी एक इंच की मोटाई कर ली है पोट की। और अब जो हमने स्टार्टिंग में जो मिक्सचर पोट में डालने के लिए जो पेस्ट तैयार किया था उसी पेस्ट में से थोड़ा थोड़ा पेस्ट हमें इन किनारों को खूबसूरत बनाने के लिए, ताकि ये भी स्मूथ बने ऊपर से, जो आपके पोट की जो लुक है वो काफ़ी खूबसूरत बने, तो हमें इसको धीरे धीरे इस पेस्ट को इस पर डाल देना है।
हमने स्टार्टिंग में बताया था कि इस पोट के नीचे अंदर एक होल करने की ज़रूरत है ताकि हम जो मिक्सचर उसको बाहर निकाल सके। आप देख सकते हो मैं अभी जो है मैंने इसके अंदर एक होल कर दिया है, यानी जब हम डाई को बाहर निकालेंगे तो इस पोट के अंदर आपको एक होल पहले से ही मिलेगा, तो हमें बाहर अलग से होल बनाने की ज़रूरत नहीं है। डाई में होल बनाने का यही आपको बेनिफिट मिलता है। दोस्तों इसको 24 घंटे के लिए हमें खुली धूप में मैंने अपनी छत पर रख दिया है। खुली धूप में पूरे दिन की धूप मिलेगी और पूरी रात जो है बाहर ही खुले में रहेगा और 24 घंटे के बाद ये आपका पोट से निकलने के लिए तैयार रहेगा। देख सकते हैं आप इस पोट को डाई के अंदर 24 घंटे हो चुके हैं। कल 12 बजे हमने इसको बना के इसमें रखा था और अब इसको निकालने का टाइम आ गया है। तो दोस्तों अब हम इस पोट को जो है डाई से बाहर निकालेंगे। तो इस पोट को डाई से बाहर निकालने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ हमें ध्यान देने की बात है कि हमें जो है पोट को डाई से बाहर निकालने के लिए एक जो है सॉफ्ट सरफेस की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसके किनारे अभी बहुत कमज़ोर है। अगर हमने किसी ऐसे ही पक्की चीज़ पर या किसी किसी सख्त चीज़ पर इसको निकाला तो इसके किनारे टूट जाएंगे और आपका पोट बेकार हो जाएगा। तो हमारे पास ऐसा जो भी आपके पास जो डस्ट होता है उसका एक ऐसा पिरामिड बना लीजिए, ऐसा गोल सा, और उसके ऊपर हम इसको जो है इससे हमारा जो पोट जब बाहर निकलेगा तो उसको सॉफ्ट लैंडिंग मिलेगी। तो देख सकते हैं हमें पोट को लेना है और हल्के हल्के से हाथों से इसके ऊपर रखना है और पूरे पोट को बाहर निकाल लेना है। तो देख सकते हो दोस्तों हमारा कितना ही शानदार पोट बनके अब तैयार हो गया है। इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। तो मोस्टली यूट्यूब वीडियो में आपको यही दिखाया जाता है कि यहीं आपका पोट बनके तैयार हो गया है, पर हम सबसे बड़ी यही गलती करते हैं। जैसे नया पेड़ लगाने के बाद उसमें पानी देने की ज़रूरत पड़ती है तभी वो आगे बढ़ेगा। ठीक इसी प्रकार अभी ये पोट बनके तैयार नहीं हुआ है, तो जितन जो भी आप जैसे ही है पोट को डाई से बाहर निकाले उसको तुरंत अगले 24 घंटे के लिए आपको पूरी तरह से पानी में इस पोट को डुबो के रखना है अगले 24 घंटे के लिए, क्योंकि जब हमने इसका जो मिक्सचर तैयार किया था उसमें बहुत कम पानी डाला था। मैंने ये पुराना बाथ टब है, मैंने इसको नीचे से सील कर दिया है और इसको पानी से भर दिया है। तो मैं जितने भी पोट बनाता हूँ उसको इसी तरह से डाई से बाहर निकालने के तुरंत बाद अगले 24 घंटे के लिए पानी में पूरी तरह से डुबो के रखना है। अगर आपके पास इतना बड़ा टब नहीं है तो कोई बाल्टी हो, बस हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि पोट को पूरी तरह से अगले 24 घंटे के लिए पानी में डुबो कर रखना है और उसके बाद हमें इसको बाहर निकाल के सुखाना है। तो दोस्तों अब इस पोट को पानी के अंदर डूबे हुए 24 घंटे हो गए हैं। अब हम इस पोट को बाहर निकाल के अगले 24 घंटे के लिए धूप में सुखाने के लिए छोड़ देना है। अगले 24 घंटे के लिए, यानी 24 घंटे ये पहले पोट में रहा, उसके बाद 24 घंटे ये पानी में पूरी तरह से डूबा रहा और अब अगले 24 घंटे के लिए हमें इसको धूप में रखना है सुखाने के लिए। उसके बाद तो दोस्तों सूखने के बाद हमारा गमला बन के तैयार है। अब इसमें हम अपनी मनपसंद का कलर कर सकते हैं और अपने मनपसंद के पौधे लगा सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों मिनी वर्ल्ड कप पोट और वर्ल्ड कप पोट कैसे बनाते हैं और इनको मिनी वर्ल्ड कप और वर्ल्ड कप पोट क्यों कहते हैं। इनको बनाने का तरीका मैं आने वाली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये पोट भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और आपको भी इनको बनाकर अपनी खूबसूरती, गार्डन की खूबसूरती को आप बढ़ा सकते हो। तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक खुश रहिए।